rashid khan एक अफगान अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर और टी बीस आई प्रारूप में अफगानिस्तान की राष्ट्रीय टीम के कप्तान हैं। जन्म 20 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे, आयु 25 वर्ष, नांगरहार, अफगानिस्तान। वर्तमान टीमें गुजरात टाइटंस, क्रिकेट गेंदबाज अधिक। शामिल होने की तिथियां फरवरी 2022, गुजरात टाइटंस अधिक। पूरा नाम rashid खान अरमान। भाई बहन आमिर खान। गेंदबाजी दाएं हाथ से लेग ब्रेक। दो शून्य एक सात अठारह वर्तमान एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम नंबर उन्नीस। Rashid Khan net worth in rupees thirty crores. प्रारंभिक जीवन। rashid khan का जन्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूर्वी अफगानिस्तान के नांगरहार में हुआ था। वह जलालाबाद से हैं और उनके दस भाई बहन हैं। जब वह छोटे थे तो उनका परिवार अफगान युद्ध से भाग गया और कुछ वर्षों के लिए पाकिस्तान में रहा। बाद में वे अफगानिस्तान लौट आए और rashid ने अपनी स्कूली शिक्षा जारी रखते हुए अपना सामान्य जीवन फिर से शुरू किया। rashid अपने भाइयों के साथ क्रिकेट खेलते हुए बड़े हुए और पाकिस्तानी ऑलराउंडर शाहिद अफरीदी को अपना आदर्श मानते थे, जिनके नाम पर उन्होंने अपने गेंदबाजी एक्शन को स्टाइल किया और दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाज एबी डिविलियर्स को अपना आदर्श मानते थे। अंतर्राष्ट्रीय कैरियर। उन्होंने 18 अक्टूबर 2015 को जिम्बाब्वे के खिलाफ अफगानिस्तान के लिए अपना एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वनडे पदार्पण किया। उन्होंने अपना ट्वेंटी बीस अंतर्राष्ट्रीय टी बीस आई पदार्पण भी 26 अक्टूबर को जिम्बाब्वे के खिलाफ किया। 10 मार्च 2017 को खान ने आयरलैंड के खिलाफ दूसरे टी बीस आई में अपना पहला टी बीस आई पाँच विकेट लिया। तीन रन देकर पाँच विकेट लेने का उनका आंकड़ा टी बीस आई में किसी अफगानी क्रिकेटर द्वारा सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी प्रदर्शन और सभी टी बीस आई में संयुक्त चौथा सर्वश्रेष्ठ आंकड़ा है। वह टी बीस आई मैच में दो ओवर में पाँच विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बने। अफगानिस्तान ने मैच जीत लिया और rashid और नजीब ताराकई ने मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार साझा किया। आयरलैंड के खिलाफ एक दिवसीय श्रृंखला में पॉल स्टर्लिंग के साथ वे एक ही एक दिवसीय मैच में छह विकेट लेने वाली विभिन्न टीमों के गेंदबाजों की पहली जोड़ी बन गए। 9 जून को उन्होंने अपना दूसरा एक दिवसीय पाँच विकेट हॉल लिया, जो कि ग्रोस आइलेट में वेस्टइंडीज के खिलाफ 18 रन देकर सात विकेट के आंकड़े के साथ समाप्त हुआ। यह एक दिवसीय गेंदबाजी का चौथा सर्वश्रेष्ठ आंकड़ा था और सात विकेट लेने वाले किसी सहयोगी देश के क्रिकेटर का पहला प्रदर्शन था। अफगानिस्तान ने अपने 212 रनों के कुल स्कोर का बचाव किया और मैच तिरसठ रनों से जीत लिया और खान को मैन ऑफ द मैच चुना गया। जनवरी 2018 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने उन्हें associate cricketer of the year नामित किया।
अगले महीने उन्हें 2018 क्रिकेट विश्व कप क्वालीफायर टूर्नामेंट के लिए अफगानिस्तान टीम के स्टैंड इन कप्तान के रूप में नामित किया गया, जबकि अफगानिस्तान के नियमित कप्तान असगर स्टेनिकजई अपने अपेंडिक्स को हटाने से उबर गए। फरवरी 2018 में आईसीसी ने खान को 2018 क्रिकेट विश्व कप क्वालीफायर टूर्नामेंट से पहले देखने वाले 10 खिलाड़ियों में से एक के रूप में नामित किया। अप्रैल 2018 में उन्हें वेस्टइंडीज के खिलाफ एकमात्र टी बीस आई के लिए शेष विश्व एकादश टीम में नामित किया गया था, जो 31 मई 2018 को लॉर्ड्स में खेला गया था। फरवरी 2019 में आयरलैंड के खिलाफ तीसरे टी बीस आई मैच में उन्होंने चार गेंदों पर हैट्रिक और चार विकेट लिए।